हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ फार्मा शेयर्स के बारे में जिस पर नज़र रखनी ज़रूरी है, क्योंकि कोरोना के जो दो बार पीक आया था उसमें फार्मा कंपनियों ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया था। लेकिन जैसे ही कोरोना काल ख़त्म हुआ था, मतलब कोरोना के जो केसेस कम होना शुरू हो गए थे, वैसे वैसे जो फार्मा शेयर्स तेज़ी दिखा रहे थे वो भी टूटना शुरू हो गए थे। और जब भी जब तेज़ी आ रही थी, मैंने कहा था कि फार्मा खरीदो, लेकिन जैसे ही कोरोना के केसेस कम हो फार्मा को बेचो और निकल जाओ। अब दोबारा मौका आ रहा है फार्मा शेयर्स में और उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि जो कोरोना के जो केसेस पहले 6000 7000 हुआ करते थे, अब वो 60,000 पहुंच चुके हैं। तो केसेस धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और जो पीक है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि फरवरी तक आ सकता है ये पीक। और ऐसे में फार्मा शेयर्स में शॉर्ट टर्म के लिए मौका बन सकता है। अगेन मैं यहाँ पर वर्ड यूज कर रहा हूँ शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल भी नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सबसे पहला जो फार्मा शेयर है वो है अरबिंदो फार्मा। सात सौ बीस रुपये का शेयर है और अगर पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो धीरे धीरे अरबिंदो फार्मा के शेयर्स में आपको एक उछाल धीरे धीरे देखने को मिल रहा है। जैसे जैसे केसेस बढ़ रहे हैं कोरोना के, वैसे वैसे इसके शेयर प्राइस भी बढ़ रहे हैं। सात प्रतिशत का ग्रोथ है। और अगर हम एक साल की बात करें तो जब कोरोना का पीक चल रहा था तब अरबिंदो फार्मा के शेयर्स में भी भैया पीक देखने को मिला था हजार रुपए का। लेकिन जैसे ही कोरोना के केसेस धीरे धीरे कम होना शुरू हुए, यहाँ पर भी आपको शेयर प्राइस में गिरावट देखने को मिली। अब धीरे धीरे जैसे जैसे केसेस बढ़ रहे हैं वैसे वैसे शेयर में भी तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन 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 जैसे ही कोरोना के केसेस कम होने शुरू हो जाए, मतलब पीक खत्म हो जाएगा थर्ड वेव का, ये भी टूटेगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए प्ले कर सकते हो आप यहाँ पर, उस चीज़ को याद रखिए। और अरबिंदो फार्मा बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बहुत ही मेरे हिसाब से बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रांग भी कंपनी है, तो चांसेस यहाँ पर जरूर है। दूसरा शेयर है सिप्ला का, नौ सौ अट्ठाईस का शेयर है और ये वो कंपनी है जहां पर अगर हम बात करें तो इसके शेयर प्राइस में आपको आप देखिए कि आठ सौ पचास का था, तेजी आना शुरू हो चुकी है अब। और अगर हम एक साल की बात करें तो पिछले एक साल में यहां पर आप देखेंगे कि तेजी आई थी, टूट गया, फिर तेजी आई, फिर टूट गया, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे तो फंडामेंटली स्ट्रांग भी है ये शेयर और यहां पर भी शॉर्ट टर्म के मौके बनेंगे। अगर ये आपको आठ सौ पचास रुपए के आसपास मिले तो ही खरीदना, तब तक मत खरीदना। तीसरा है केडिला, और मुझे लगता है कि इसमें पोटेंशियल है, केडिला हेल्थ केयर में पोटेंशियल है। चार सौ साठ रुपए का ये शेयर है और ऑलमोस्ट पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में केडिला में आप देखेंगे तो तेजी आई जरूर थी, लेकिन वापस ये टूट गया है यहाँ पर। और एक साल की मैं बात करूँ, जब कोरोना का सेकंड वेव चल रहा था, तब अगर हम इसके शेयर प्राइस की अगर हम बात करने जाए तो शेयर प्राइस आप देखेंगे छह सौ चालीस, छह सौ पैंसठ का था। लगातार ये टूट रहा है और यहाँ पर जो खरीदारी के मौके मुझे लगता है कि जो बन रहे हैं वो तकरीबन चार सौ बीस से लेकर चार सौ तीस रुपए के आसपास होंगे और वहां पर एक अच्छा लेवल होगा आपके लिए बाइंग का, तो उस लेवल को याद रखिएगा।
चौथा है लुपिन। भैया ये राकेश झुंझुनवाला जी की जो बहुत बड़ी होल्डिंग है वो लुपिन में है। नौ सौ तैंतीस रुपए का ये शेयर है और ये फंडामेंटली ये जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। तो यहाँ पर यह है कि देखो तेजी आना शुरू हो चुकी है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं तेजी आना शुरू हो चुकी है। और इवन पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में ये भी आप देखेंगे जब सेकंड वेव था बारह सौ रुपए के आसपास था, टूट गया वापस, अब वापस दौड़ने की कोशिश जरूर करेगा। एस्ट्राजेनेका की अगर हम बात करें तो भैया ये वैक्सीन वगैरह का कामकाज कंपनी करती थी और एक साल में अगर इसका भी अगर हम ग्राफ देखने की कोशिश करें तो ये जब कोरोना चल रहा था तब तो भाई साहब ये चार हज़ार तीन सौ का था, टूट के बिखरा जरूर, लेकिन अब एक कंसोलिडेट वाला फेज है, अभी भी तेजी नहीं आई है यहाँ पर और मेरे हिसाब से ये भी नजर रखे जा सकता है। एक और शेयर है ग्लेनमार्क लाइफ साइंस, छह सौ दस का है। अभी इसका आईपीओ जो आया है वो अभी आया है, ज्यादा दूर की बात नहीं, आईपीओ इसका अभी आया है। और अगर हम देखें तो इसमें भी पोटेंशियल है। शेयर देखिए अभी टूटने का नाम नहीं ले रहा है, छह सौ दस रुपए के आस, छह सौ के आसपास घूम रहा है, यहाँ पर भी मौके बन सकते हैं। अब छोटे शेयर्स में अगर मैं बात करने जाऊँ तो छोटे कुछ शेयर्स भी है, वो है पहला मार्क्सन्स फार्मा, सिक्सटी टू रुपीज का शेयर है और इसमें भी अब तेजी आना शुरू हो चुकी है। पिछले एक महीने में मार्क्सन्स फार्मा की अगर हम बात करने जाएं तो सात परसेंट का ग्रोथ है, फिफ्टी सिक्स रुपीज से दौड़ना शुरू कर चुका है ये। और पिछले एक साल में जब कोरोना का पीक चल रहा था, सेकंड वेव की अगर हम बात करने जाएं तो यहाँ पर मार्क्सन्स फार्मा के शेयर्स में तकरीबन तकरीबन आप देखेंगे 94 95 का था, टूटना शुरू हो गया था, ठीक है। अब कोरोना की थर्ड वेव अगर आती है, अगेन मैं यहाँ पर कह रहा हूँ थर्ड वेव अगर आती है तो वापस इसमें भी तेजी आ सकती है, तो उस चीज़ को भी याद रखिए। एक और है मोरपेन लेबोरेटरीज, ये क्या करती है कि ये, ये जो डिवाइसेस वगैरह होती है वो बनाती है और यहाँ पर भी अब तेजी आना शुरू, पचास रुपए से भैया ये ग्यारह परसेंट की तेजी दिखा चुका है, आप देखेंगे। और इवन पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में जब कोरोना का पीक था यहाँ पर, तब ये सत्तर रुपए के आसपास था, टूट के बिखरा जरूर, दोबारा भागने की कोशिश कर रहा है ये। तो मोरपेन लैब यही कहूंगा कि यहाँ पर भी मौके बन सकते हैं। और इसके अलावा और भी कई सारे फार्मा शेयर्स है, चाहे अगर हम देख बात करें लॉरस लैब की बात करें, ग्रेनुल्स इंडिया की बात करें, फाइजर की बात करने जाए हम, और तो और भैया अगर हम बात करें सन फार्मा की भी हम बात करें, डॉक्टर रेड्डीज की बात करें, ये कुछ कंपनीज है जिस पर नज़र रखी जा सकती है आने वाले दिनों में। और कोरोना की जो कहीं ना कहीं जो केसेस है वो बढ़ना शुरू हो जाएंगे और इसकी वजह से जो फार्मा कंपनी है वो दोबारा फोकस में आएंगी। और जो बाकी सेक्टर थे जो पिछली बार भी कोरोना की वजह से थोड़े से पीछे पड़ रहे थे, वहां पर आपको थोड़े से नुकसान होते नजर आएंगे। देखिए मार्केट में होता क्या है, लोग यहां से पैसा निकाल के वहां डालेंगे, वहां से निकाल के यहां डालेंगे, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस आपके साथ अगर मैं शेयर करूँ तो जब कोरोना का पीक चला था तब मैंने फार्मा में पैसा डाला था और जैसे ही कोरोना खत्म हो रहा था मैंने वहाँ से पैसा निकाल के मैंने ऑटोमोबाइल्स में और बाकी जगह पे डालना शुरू किया। तो वो चीज़ें हैं। अब फार्मा का एक भी शेयर मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है, अब धीरे धीरे मैं उसमें डालने की कोशिश करूंगा फार्मा में भी। तो ये आप चीज़ों को आप समझिए, इवेंट को अगर आप प्ले करेंगे तो फायदे में रहेंगे। और अगेन मैं कह रहा हूँ जितने भी फार्मा के शेयर्स हैं वहाँ पर मैं लॉन्ग टर्म की पोजीशन बनाने की सलाह बिल्कुल भी बिल्कुल भी बिल्कुल भी नहीं दे रहा हूँ। शॉर्ट टर्म के लिए खेला जा सकता है इन शेयर्स में, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। और वो भी जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहे हैं हाल फिलहाल में, उससे अगर आपको ये दस परसेंट की गिरावट पे मिले तो आप वहां पर पोजीशन बनाने की कोशिश कर सकते हैं। और आने वाले समय में शॉर्ट टर्म के लिए फार्मा के शेयर्स जो हैं वो डेफिनेटली ट्रेंड में रह सकते हैं, तो उस चीज़ को याद रखिए। और उम्मीद तो भैया यही मैं करूंगा कि ये जो Omicron की केसेस हैं वो ज़्यादा ना बढ़े, कंट्रोल में आ जाए। और <clears throat> कह सकते हैं कि भैया जो थर्ड वेव की हम बात कर रहे हैं वो इतनी डरावनी ना हो जितनी सेकंड वेव थी। और मार्केट, यही मैं कहूँगा कि देखो मार्केट में कोई बहुत बड़ी गिरावट यहाँ से नहीं आने वाली है। अगर केसेस बढ़ेंगे भी, सेकंड वेव भी जब आई थी तो मार्केट में कोई उतनी बड़ी गिरावट नहीं थी, मार्केट संभल गया था। और यही मैं कहूँगा थर्ड वेव में भी वही होने वाला है। रीज़न यह है कि लोगों ने एक्सपीरियंस कर लिया है। फर्स्ट वेव में लोगों ने भैया हाथ जलाए थे अपने, जो लोग बेच के निकले हैं और जो जिन लोगों ने नीचे के, ले, के लेवल पे खरीदा उन सबने आराम से मौज मारी है। तो उस चीज़ को याद रखें, यहाँ पर मार्केट उस चीज़ को जान चुका है अब कि अगर टूटेगा खरीदारी के मौके हैं। और मार्केट जो भी लोग इंटर जो भी इन्वेस्टर्स है वो भैया अपने सेक्टर को चेंज करते हैं। जैसे कि अगर कोरोना के केस बढ़े फार्मा में और बाकी जगह पे और केमिकल में खरीदारी शुरू हो जाएगी, IT में खरीदारी शुरू हो जाएगी, और जैसे ही कोरोना के केसेस कम होंगे वापस ऑटोमोबाइल में और इंफ्रा में लोग अलौट के आ जाएंगे। तो उस चीज़ को यहाँ पर याद रखिए, इवेंट को प्ले करना सीखिए और मार्केट में डेफिनेटली पोटेंशियल ज़रूर है और इतना बड़ी गिरावट आपको देखने को नहीं मिलेगी मेरे हिसाब से। हाँ, लेकिन करेक्ट ज़रूर होगा मार्केट, अगर केसेस बहुत बढ़ते हैं मार्केट थोड़ा सा करेक्ट होगा, लेकिन जब भी करेक्ट होगा खरीदारी के मौके बनेंगे। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और क्या सोचते हैं, आपको कौन सा फार्मा शेयर पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.